हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Oppo K10 5G में और Oppo A74 5G में। देखते हैं कि बेस्ट कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। ओप्पो के टेन में है six point fifty six inch, Oppo A seventy four में है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। दोनों का है रेजोल्यूशन एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। दोनों में आपको I P S L C display मिलती है। दोनों में ही आपको 19 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। दोनों की डिस्प्ले में ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है। प्रोसेसर की बात की जाए तो ओप्पो के टेन का है मीडियाटेक का डायमेंसिटी आठ सौ दस का। सी पी यू है two point four gigahertz octa core, six nanometers का फिनफेट, जी पी यू है जी सत्तावन का। ओप्पो का प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन का चार सौ अस्सी फाइव जी का। सी पी यू है two point two gigahertz octa core, eight nanometers का फिनफेट, जी पी यू है छः सौ उन्नीस का। प्रोसेसिंग क्वालिटी में ओप्पो बेस्ट है। बैक कैमरा की बात की जाए तो ओप्पो का है डुअल मेन कैमरा 48 का और ओप्पो ए सेवेंटी फोर का है ट्रिपल मेन कैमरा है 48 का। दोनों का फ्रंट कैमरा सेम है, एट मेगापिक्सल का मिल जाता है। बैटरी लाइफ दोनों में सेम है, पाँच हज़ार एम एच की मिल जाती है। दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। चार्जर की बात की जाए तो ओप्पो में है थर्टी थ्री वाट ओप्पो के टेन में और ओप्पो ए सेवेंटी फोर में है एटीन वाट। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी दोनों ही स्मार्टफोन में मिल जाता है। ओप्पो के टेन में रैम है आठ जी बी की, ओप्पो ए सेवेंटी फोर में है छः जी बी की। मेमोरी सेम है दोनों में एक सौ अट्ठाईस जी बी की। दोनों में है कनेक्टिविटी फाइव जी की, वारंटी एक साल की। प्राइस की बात की जाए तो ओप्पो के टेन का है सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, ओप्पो ए सेवेंटी फोर का है पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है तो आप ओप्पो के टेन के साथ जा सकते हो, क्योंकि इसमें आपको फास्ट चार्जर का सपोर्ट मिलता है, प्रोसेसर बेस्ट मिल जाता है, ज़्यादा रैम भी मिलती है। बाकी आपकी चॉइस है।